डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड आज हम बात करने वाले friend Bihar ITI CAT form कैसे भरेंगे 2024 के लिए फ्रेंड। तो फाइनली फ्रेंड आईटीआई का जो कि फ्रेंड ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है। जितने भी फ्रेंड कैंडिडेट मैट्रिक पास कर लिए या फिर इंटर पास कर लिए, मैट्रिक पास करने के बाद ही फ्रेंड आपका कोई भी क्वालिफिकेशन है, आप जो कि यहाँ पे इजीली आईटीआई का फॉर्म भर भर सकते हैं। अगर आप लोग फ्रेंड चाहते हैं कि आपको फ्रेंड किसी भी रेलवे का जॉब में जाना है, किसी भी फ्रेंड आपको इलेक्ट्रिशियन लाइन में जाना है, या फिर आपको फीटर जैसे जॉब, जो फीटर जैसे फ्रेंड फॉर्म होता है वो सब वैकेंसी फ्रेंड आपको भरना है फ्रेंड, तो आप फ्रेंड आईटीआई कर सकते हैं। क्योंकि आईटीआई करने के बाद फ्रेंड बहुत सारे स्कोप आपको फ्रेंड मिल जाता है यहाँ पे आईटीआई में। जैसे आप जो कि फीटर या इलेक्ट्रिशियन या प्लम्बर, इस तरह के जॉब जो रेलवे के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है, जो अगर आप रेलवे में जाना चाहते हैं तो इस तरह के जॉब के साथ फ्रेंड आप जा सकते हैं। अगर आप आईटीआई करते हैं तो काफ़ी सारी आपको स्कोप मिलने वाला है। तो आज हम फ्रेंड इसी के बारे में बात करने वाले हैं फ्रेंड, कैसे आप लोग इस स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को भरेंगे फ्रेंड आईटीआई 2024। जितनी फ्रेंड मान लीजिए जो अपेयरिंग भी कैंडिडेट फ्रेंड जिसका रिजल्ट अभी आने वाला है मैट्रिक का, वो भी भर सकते हैं, और जिसका फ्रेंड आ चुका है, हालांकि बिहार बोर्ड का फ्रेंड रिजल्ट जो कि फाइनली आ चुका है और आप लोग इजीली फ्रेंड भर सकते हैं। जितने भी फ्रेंड कैंडिडेट है मैट्रिक पास आउट आप लोग भर सकते हैं। तो फॉर्म को भरने के फ्रेंड आपको इस ऑफिशियली वेबसाइट पे फ्रेंड आ जाना है। यहाँ पे आएंगे फ्रेंड, यहाँ पे देखेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में ही आपको फर्स्ट लिंक देखने को मिलता है। यहाँ पे online application portal of ITI CAT 2024, तो आपको इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट में फ्रेंड साइड में आपको देखने को मिलता है इसका नोटिफिकेशन, इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने फ्रेंड कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन का पेज खुल के आ जाता है, जिसमें फ्रेंड आपको अप्लाई करने का वेबसाइट कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे आपको जो कि सारा चीज फ्रेंड आपको यहाँ पे दिया गया है कि कब तक आप अप्लाई करेंगे, कैसे आपका सारा चीज जो कि रजिस्ट्रेशन होगा वो सारा। एक और नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे नीचे में देखने को मिलेगा, इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से भी आपको वही सारा डिटेल्स देखने को मिलता है। ये दो पेज का फ्रेंड नोटिफिकेशन है जिसमें फ्रेंड रजिस्ट्रेशन का स्टेप बाय स्टेप बताया गया है, किस तरह से आप कर सकते हैं, कितना आपका फीस लग रहा है, आपको वो सारा चीज देखने को मिलता है। टोटल फ्रेंड काउंसलिंग क्या कैसे होगा सभी चीज। तो हालांकि मैं फ्रेंड इसके नोटिफिकेशन के ऊपर में मैंने वीडियो बना के चैनल पे अपलोड कर दिया, अगर आप सभी ने नहीं देखा तो उस नोटिफिकेशन वाले वीडियो को जरूर देख लें ताकि आपको फ्रेंड सारे डिटेल्स के बारे में अच्छे से जानकारी और नॉलेज हो पाए। और यहाँ जो फ्रेंड इसका स्टार्टिंग डेट है देख सकते हैं फ्रेंड आप यहाँ पे नौ चार, यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं आपका इसका जो online registration closing date friend जो रखा गया आपको वो देखने मिलता है सात पांच दो हजार चौबीस। यहाँ पे फ्रेंड मैं बता दूं आपको कि यहाँ पे इसका जो स्टार्टिंग डेट को लेकर के फ्रेंड हो सकता है इसमें फ्रेंड कुछ गड़बड़ी है मुझे लग रहा है, क्योंकि इसका जो स्टार्टिंग डेट है फ्रेंड ये सात अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है और इसका लास्ट डेट जो फॉर्म भरने का था वो पांच मई पांच मई दो हजार चौबीस था, यानी कि पांच पांच दो हजार चौबीस था। इसमें फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं अभी आपको यहाँ पे नो देखने के लिए मिलता है, हो सकता है इस पे अपडेट किया गया हो या फिर चलिए मैं देखता हूँ आगे फॉर्म फिलअप हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे भी फ्रेंड इसमें भी नो चार कर दिया गया है, हालांकि इसका डेट जो है कि सात तारीख से ही रखा गया था। आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे देखिए नीचे में है ना लिखा हुआ आपका जो है कि सात चार दो हजार चौबीस से इस वेबसाइट के द्वारा आपका आवेदन होगा, तो यानी कि ठीक है। तो आप ये नोटिफिकेशन फ्रेंड देख लेंगे अच्छी तरह से, और ऑलरेडी भी नोटिफिकेशन मैंने जो नोटिफिकेशन के ऊपर वीडियो मैंने बनाया हुआ वो भी देखेंगे, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे आपको फॉर्म को, क्या इसका नोटिफिकेशन है, किस तरह से आप लोग कौन कौन फॉर्म को भर सकते हैं। तो सिंपली फ्रेंड आपको फॉर्म को भरने के लिए आपको इसी ऑफिशियली वेबसाइट पर फ्रेंड आ जाना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, सिंपली क्लिक करके आप यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे फ्रेंड आने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल पे। तो सिंपली इस पे आप जैसे क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के यहाँ पे आ जाता है। न्यू रजिस्ट्रेशन का फ्रेंड ऑप्शन मिल रहा है, यानी कि फॉर्म फ्रेंड चालू हो चुका है, हम फॉर्म को भर सकते हैं इजीली। सात तारीख से ही स्टार्ट है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है फ्रेंड। हालांकि शायद नोटिफिकेशन में कुछ अपडेट किया गया था या फिर कुछ मिसिंग हो गया होगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पोर्टल पे आपको फ्रेंड यहाँ पे सात चार का दिखाई दे रहा है और पाँच पाँच तक इसका लास्ट डेट है। तो हो सकता है इसको आगे एक्सटेंड कर दिया जाएगा, डेट को आगे पीछे जो कि हो सकता है कर दिया जाए। और यहीं पे फ्रेंड देखेंगे आपको कैसे इसमें रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं email verification, mobile number verification, login account, fill up application form, documents upload. तो ये सारे फ्रेंड फाइनल स्टेप आपको यहाँ पे करना होता है। तो इसके लिए फ्रेंड चलिए आपको सबसे पहले फ्रेंड क्या करना है, यहाँ पे फ्रेंड आपको फॉर्म को भरना है। तो सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है फॉर्म को भरने के लिए। जैसे फ्रेंड आप रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह से न्यू रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल के आ जाता है। यहाँ से name of the examination ITI CAT 2024 देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे फ्रेंड पूछा जाता है कि आप अपना रेसिडेंटल डिस्ट्रिक्ट फ्रेंड बताइए, यानी कि आपका जो फ्रेंड रेसिडेंटल डिस्ट्रिक्ट है वो आपका फ्रेंड कौन सा, यहाँ से आपको जैसे बिहार के कैंडिडेट इजीली फॉर्म को भर सकते हैं। तो आपको फ्रेंड यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि जिस डिस्ट्रिक्ट जिस डिस्ट्रिक्ट में फ्रेंड आपका घर है, जहां आप रह रहे हैं, तो वहां का फ्रेंड आपको इसमें जो कि आपको एड्रेस को फिल करना है, उस डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे बताना है। जैसे मान लीजिए जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कर लिए, उसके बाद फ्रेंड यहाँ से आपका पूछा जाता है कि इंस्टीट्यूट पासिंग अपेयरिंग डिस्ट्रिक्ट, जो फ्रेंड आपने मैट्रिक या उससे ज़्यादा क्वालिफिकेशन पास किया हुआ है तो वो डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट ने, कौन सी डिस्ट्रिक्ट से फ्रेंड आप जो कि मैट्रिक पास किए हैं या फिर आप जो कि अपेयरिंग है, तो वो फ्रेंड यहाँ पे जैसे मान लीजिए फ्रेंड आपका घर कहीं और है, आप जो जिस भी डिस्ट्रिक्ट में आपका घर है वो आप सेलेक्ट कर लिए, ठीक है, और आप जिस डिस्ट्रिक्ट से पास आउट किए हैं, आपके जो स्कूल कॉलेज था डिस्ट्रिक्ट के अंदर में, उस डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे फ्रेंड आपको नाम सेलेक्ट करना है कुछ इस तरह से। ऐसा नहीं कि आपको दोनों में एक कर देना नहीं, अगर आपका दोनों एक है तो आप दोनों में एक कर सकते हैं। जिस डिस्ट्रिक्ट से आपका रेसिडेंटल है, घर है, उसी डिस्ट्रिक्ट में आपका स्कूल भी है, तो उस केस में आप दोनों को सेम चूज करेंगे, नहीं तो अगर अलग अलग है तो आप यहाँ पे इस तरह से अलग अलग बताएंगे। यहाँ से फ्रेंड पूछा जाता है कि आपका फादर और मदर जो कि किसी कौन सी डिस्ट्रिक्ट से एम्प्लॉय है या फिर किसी भी तरह का आपका अगर एम्प्लॉय है तो यहाँ पे फ्रेंड आपको बता देना है कि मतलब जो भी है आपको वर्कर है या किसान है या कोई भी एम्प्लॉय है, तो आपको सिर्फ मतलब रेसिडेंटल आपके अपने फादर और मदर का यहाँ पे बता देना कि कौन सी डिस्ट्रिक्ट से आप लोग आते हैं, तो वो भी फ्रेंड जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट पड़ता है तो उसको यहाँ पे इस तरह से अच्छी तरह से बता देना है। यहाँ पे फ्रेंड पूछा जाता है कि district friend which ITI your choose your starting, तो यानी कि फ्रेंड आपको यहाँ पे बताना है कि आपका आईटीआई जैसे मान लीजिए सिलेक्शन होता है तो आप कौन सी डिस्ट्रिक्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो जैसे देख सकते हैं मेरे केस में क्या हो रहा है कि मैंने यहाँ पे तीन अलग अलग डिस्ट्रिक्ट को चूज किया हुआ है, तो इस वजह से मुझे तीन का यहाँ पे रेफरेंस आ रहा है, क्योंकि मेरा मान लीजिए जो जिस डिस्ट्रिक्ट से मैंने पढ़ाई किया वो अलग है, मेरा रेसिडेंटल अलग है, तो इस केस में ऐसा आ रहा है। अगर आपका फ्रेंड मान लीजिए सेम रहेगा, अगर जैसे मान लीजिए तीनों में अगर आप सेम कर देते हैं, अगर सेम डिस्ट्रिक्ट से ही एक ही डिस्ट्रिक्ट में आपका घर है, एक ही डिस्ट्रिक्ट में फ्रेंड आपका कॉलेज है, स्कूल है, एक ही डिस्ट्रिक्ट से आप जो कि आपके माता पिता आते हैं, तो सिंपली तीनों में सेम करेंगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन देखने के लिए मिलता है कुछ इस तरह से। देख सकते हैं आपको फ्रेंड इस तरह से इसमें जो कि डिस्ट्रिक्ट को अपना सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से फ्रेंड कैंडिडेट का फर्स्ट नाम फिल करेंगे, मिडिल नाम फिल करेंगे, लास्ट नेम फिल करेंगे। जैसे आपका नाम राजू कुमार शर्मा है तो इस तरह से आपको यहाँ पे फर्स्ट में राजू, मिडिल में कुमार, लास्ट में शर्मा लिखना है। या फिर अगर आपका सिर्फ राजू कुमार है तो फर्स्ट में राजू लिखेंगे और लास्ट में आपको सिर्फ शर्मा या कुमार लगाना है, मिडिल को खाली छोड़ देना है। यहाँ पे फ्रेंड कैंडिडेट का जो है कि कंफर्म नाम टाइप करेंगे, कैंडिडेट का फर्स्ट मिडिल लास्ट कंफर्म करेंगे। कैंडिडेट का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फ्रेंड टाइप करेंगे। इस तरह से फ्रेंड आपके सामने कैलेंडर ओपन होकर आ जाता है। यहाँ से पहले फ्रेंड आपको साल चूज कर लेना है, जो भी साल है। यहाँ से फ्रेंड आपको मंथ चूज कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपका जो भी कैंडिडेट का डेट आता है इस तरह से डेट चूज करेंगे तो आपका यहाँ पे आ जाएगा। फिर से कंफर्म यहाँ पे अपना कैंडिडेट का जो है कि डेट मंथ ईयर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको कैंडिडेट का यहाँ पे मोबाइल नंबर टाइप करना है, सेंड ओटीपी करेंगे, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पे फ्रेंड टाइप करना है। ईमेल आईडी को यहाँ पे फ्रेंड टाइप करेंगे, सेंड करेंगे, आपके ईमेल पे ओटीपी आएगा। फिर उसको फ्रेंड यहाँ पे फ्रेंड आपको टाइप करना है, बॉक्स ऑलरेडी दिया हुआ है, आपको सेंड करना है, ओटीपी आएगा, डालेंगे। पासवर्ड बनाएंगे फ्रेंड, एक पासवर्ड आपको कैसे बनाना है स्क्रीन पे दिख रहा होगा, देख करके समझ लेंगे अच्छी तरह से, उसको देख के पासवर्ड बनाएंगे। उसके बाद यहाँ से कंफर्म पासवर्ड करेंगे। आधार नंबर है तो फ्रेंड दे सकते हैं, ये फ्रेंड जरूरत नहीं है, अगर आप चाहते हैं तो दे सकते हैं, नहीं तो छोड़ भी देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि इसमें लाल स्टार नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन बताना है, यहाँ से जो भी इनमें से बेटर लगता है, आपका चाइल्ड निकनेम क्या था या फिर आपका फर्स्ट स्कूल जो भी था, इनमें से इसको सेलेक्ट करेंगे और उस चीज़ के बारे में यहाँ पे टाइप कर देंगे जो फ्रेंड आपको याद रहे। उसके बाद यहाँ से सिक्योरिटी क्वेश्चन पिन बताएंगे, जो भी आपका पिन है यहाँ पे टाइप करेंगे और साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। बस इतना सा डिटेल्स को फिल करने के बाद इस वाले डिटेल्स को फ्रेंड आपको तीनों को अच्छे से सेलेक्ट करना है समझ करके, जैसे मैंने आपको बताया अपना रेसिडेंटल, पासिंग ईयर्स और अपना फादर्स मदर्स का रेसिडेंटल या जिस भी जगह से जो कि वो बिलोंग कर रहे हैं तो उस जगह का फ्रेंड यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको बताना है। अच्छे से फिल करेंगे, साइन अप करेंगे। कहीं कुछ मिस्टेक लगता है तो आपको अगर समझ में नहीं आता आप कमेंट करें, मैं वहां से भी आपको रिप्लाई देता रहूंगा फ्रेंड। तो फ्रेंड सारे डिटेल्स को फिल करने के बाद साइन अप पे क्लिक करेंगे आप अच्छी तरह से फ्रेंड। जैसे फ्रेंड आप सारा डिटेल्स को फिल करने के बाद साइन अप पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फ्रेंड यहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए बोला जाता है, यानी कि आपको फ्रेंड प्रीव्यू करना है सारा डिटेल्स को। जो भी डिटेल्स फ्रेंड अभी तक आपने फिल किया है इस डिटेल्स को फ्रेंड आपको अच्छे से मिला लेना है। इसको मिलाने के बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे नीचे आना है, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे फ्रेंड। अगर आपका सारा डिटेल्स फ्रेंड आपका सही है, जो भी डिटेल्स आपने अभी तक फ्रेंड फिल किया अगर सही है तो सिंपली फ्रेंड आपको यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर कहीं कुछ मिस्टेक है तो कैंसिल करके सुधार कर लेंगे, नहीं तो फ्रेंड दो बार जरूर चेक करेंगे, क्योंकि पेमेंट करने के बाद आप फिर तब अभी सुधार नहीं करेंगे, बाद में फ्रेंड आपको करेक्शन का डेट हो सकता है दे दिया जाएगा। हालांकि फ्रेंड करेक्शन का भी डेट जारी किया गया है कि कब से कब तक कर सकते हैं, तो नोटिफिकेशन वाले वीडियो में मैंने क्लियर बताया, जरूर देख लेंगे फ्रेंड। वीडियो थोड़ा सा फ्रेंड लंबा हो सकता है, अगर आप पूरा देखेंगे फ्रेंड तो अच्छे से स्टेप बाय स्टेप आप खुद से फॉर्म को फ्रेंड भर सकते हैं। तो आपको फ्रेंड यहाँ से अच्छे से चेक कर लेना है फ्रेंड। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म पे फ्रेंड आप क्लिक करते हैं तो आपका फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फ्रेंड आपका सक्सेसफुली फ्रेंड हो जाता है। आपको फ्रेंड यहाँ से ईमेल आईडी देखने को मिलता है और आपको फ्रेंड यहाँ पे साइन अप के लिए बोला जाता है। तो सिंपली फ्रेंड आपको यहाँ पे साइन अप पे क्लिक कर देना है आपको फ्रेंड आगे लॉगिन करने के लिए। तो वापस से जैसे साइन अप पे क्लिक करते तो आप इस तरह से यहाँ पे आ जाते हैं। यहाँ पे फ्रेंड अपना ईमेल आईडी को टाइप करेंगे, जो फ्रेंड पासवर्ड आपने बनाया था जैसा मैंने आपको दिखाया था वो टाइप करेंगे, कैप्चा यहाँ पे टाइप करेंगे फ्रेंड। उसके बाद साइन अप पे आप सिंपली क्लिक करेंगे, जो आपका ईमेल आईडी था और जो पासवर्ड बनाया था उसको डाल करके अच्छी तरह से जैसे फ्रेंड आप लॉगिन करेंगे तो आपका यहाँ पे फ्रेंड कैंडिडेट का नाम, डेट ऑफ बर्थ देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से फ्रेंड कैंडिडेट का फादर्स का नाम फिल करेंगे, कैंडिडेट का फ्रेंड मदर्स नाम पूरा फिल करेंगे, जो फ्रेंड आपके मार्कशीट के अनुसार है, जो आपके सर्टिफिकेट में है, एडमिट कार्ड में, उस तरह से डिटेल्स आपको यहाँ पे फ्रेंड बताना है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ से अपना रेसिडेंटल फ्रेंड बताना है, आप बिहार के निवासी तो फ्रेंड सिंपली आपको यहाँ पे यस कर देना है। अगर फ्रेंड आप नो करते हैं तो यहाँ पे आप जो है कि रेसिडेंटल फ्रेंड आपका यहाँ पे बताना होता है कि आप जो है कि किसी भी तरह का मतलब फ्रेंड आप कर्मचारी हैं या फिर कोई सरकारी सेवा में है या वर्तमान में बिहार के किसी भी पदस्थापित पे हैं, तो वैसे सब केस में फ्रेंड आपको इस वाले ऑप्शन को बताना होता है। यहाँ पे आप चेक कर लेंगे, अगर यहाँ पे यस करते बिहार के निवासी तो उसमें फ्रेंड सिर्फ आपको एक ही ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, माता पिता, मतलब कि आपके जो कि बिहार के अस्थायी मूल्य निवासी हैं, तो सिंपली इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप नो करेंगे तब फ्रेंड आपको इस तरह का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है जो आपको बताना होता है, नहीं तो आप सिंपली बिहार के निवासी यहाँ पे यस करेंगे, इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। आपको यहाँ से फिर जेंडर बताना है, आप किसका अप्लाई कर रहे हैं, मेल फीमेल, जो कैंडिडेट का अप्लाई कर रहे हैं तो वो मेल है या फिर फीमेल है, यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट करेंगे। फिर से फ्रेंड आपको कंफर्म करना है, यहाँ पे जेंडर बताएंगे, यहाँ से कैटेगरी चूज करेंगे, आपका कैटेगरी कौन सा आता है, जो भी कैटेगरी आप आते हैं तो सिंपली यहाँ से चूज कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कंफर्म यहाँ से कैटेगरी करेंगे, अपने अच्छे से कैटेगरी को समझ कर चूज करेंगे। डिसेबिलिटी क्लेम में अगर आप आते हैं तो यस करेंगे, नहीं आते तो नो पे करेंगे। यस करेंगे तो फ्रेंड आपको उसका डिसेबिलिटी बताना है कितना परसेंट आप आते हैं, वो आपको यहाँ पे फिल करना है, नहीं है तो नो पे क्लिक कर देंगे सिंपली। सर्विसमैन या स्पोर्ट कोटा या कोई भी ऐसे क्लेम में आते हैं तो यहाँ पे यस करके बताएंगे, नहीं आते अगर यस आते तो उसका यहाँ पे डिटेल्स बताएंगे, अगर ये नहीं है तो नो पे करेंगे आप सिंपली। यहाँ पे ये भी डिसेबल हो जाता है। यहाँ से फ्रेंड आपको बताना है कि आपका जो friend district name of the institute of passing appearing qualify exam, तो आपका फ्रेंड क्या है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ से बता देना है, जहां से आपने पास किया, क्वालिफाई किया या अपेयरिंग है, तो वो अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको जो है कि मार्क ऑफ आइडेंटिफिकेशन बॉडी बताना है, आपको कि बॉडी में किसी भी तरह का जला या कटा का तिल का निशान है वो आपको बताना है, जो ऐसा विजिबल मार्क है जो कभी मिटता नहीं, वो वाला आपको निशान यहाँ पे फ्रेंड देना है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ से एड्रेस लिखना है, आपका जो भी प्रॉपर एड्रेस आता है वो टाइप करेंगे। लाइन वन टू एड्रेस आपको देखने को मिलता है अच्छी तरह से, दोनों में तीनों में एड्रेस को फिल करेंगे। फिर से अपना यहाँ पे स्टेट बताएंगे, स्टेट आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, किस डिस्ट्रिक्ट से आप आते हैं। उसके बाद यहाँ से पिन कोड बताएंगे, आपका पिन कोड क्या है, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आपको यहाँ पे सेम एस पे टिक कर देना है, कॉपी हो जाएगा। उसके बाद फिर नीचे आएंगे, यहाँ पे सबमिट एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इतना सा डिटेल्स को फिल करने के बाद फ्रेंड जैसे फ्रेंड सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं तो फ्रेंड अगले स्टेप में आपसे यहाँ पे फ्रेंड जो कि फोटो अपलोड के लिए फ्रेंड बोला जाता है, सिग्नेचर अपलोड के लिए बोला जाता है। फ्रेंड आपको इंग्लिश सिग्नेचर और हिंदी सिग्नेचर दोनों फ्रेंड अपलोड करना है। तो फोटो का फ्रेंड गाइडलाइंस क्या यहाँ पे देखेंगे, समझ लेंगे अच्छी तरह से। यहाँ पे फ्रेंड फोटो का रेशियो फ्रेंड दिया गया है दो सौ इंटू दो सौ पचास फ्रेंड आपको रखना है, एक सौ के बी से कम में रखना है जेपीजी फाइल में। और इंग्लिश सिग्नेचर का फ्रेंड यहाँ पे रखना है तीन सौ इंटू आपको एक सौ करना है, जिसमें फ्रेंड आपको एक सौ से कम साइज रखना है। और हिंदी का फ्रेंड सेम तीन सौ पिक्सल इंटू एक सौ।
पिक्सल करना है और आपको जो कि सौ के बी से कम में जेपीजी फाइल में इजीली यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, फोटो फ्रेंड आपका सेलेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करेंगे, अपलोड हो जाएगा। उसी तरह से फ्रेंड आपको जो कि इंग्लिश सिग्नेचर, हिंदी सिग्नेचर को अपलोड करना है। उसके बाद फ्रेंड फिर आप यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद फ्रेंड सेव कंटिन्यू जैसे आप करते हो तो अगले स्टेप में आपको यहाँ से फ्रेंड क्वालिफिकेशन डिटेल्स फ्रेंड बताना है। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में फ्रेंड आपको यहाँ पे क्लास टेन का जो डिटेल्स फ्रेंड वो फिल करना होता है। जैसे फ्रेंड आप यहाँ पे एक्स देख सकते हैं, आपका यहाँ पे फ्रेंड जो कि स्कूल कॉलेज का नाम यहाँ पे फ्रेंड फिल करके बताना है। आपने किस यूनिवर्सिटी से पास किया वो आपको यहाँ पे फ्रेंड देखने के लिए मिल जाता है। बिहार बोर्ड है तो सिंपली यहाँ पे बिहार बोर्ड, यहाँ पे जैसे Bihar school examination board select कर सकते हैं, या सेंट्रल बोर्ड है तो वो देख सकते हैं, या फिर जो कि इंडियन स्कूल है या फिर अदर है तो अदर डाल के यहाँ पे नीचे में ऑप्शन आ जाता है, आप यहाँ पे नाम टाइप कर सकते हैं। तो अपना यहाँ पे फ्रेंड पहले जिस भी स्कूल या कॉलेज से आपने पास आउट किया है या अपेयरिंग चल रहा है तो वो यहाँ से बताएंगे, अपना नाम टाइप कर देंगे, फिर यहाँ से अपना बोर्ड बता देंगे, यूनिवर्सिटी का नाम, उसके बाद पासिंग स्टेटस बताएंगे, आप पास है या फिर अपेयरिंग है। अपेयरिंग चूज करेंगे तो आपका रिजल्ट 2024 में आ जाना चाहिए, बाकी का सारा डिटेल्स आपका डिसेबल हो जाता है हो जाता है। बाकी का डिटेल्स फ्रेंड आपको कुछ भी फिल नहीं करना होता है। अगर आप पास हैं तो पास चूज करेंगे, यहाँ से अपना साल बताएंगे किस साल आपने पास किया, 2024, 23, 22, जो भी इनमें से साल आपको देखने मिल जा मिलता है देख सकते हैं। यहाँ से आप 17 से लेकर के जितने भी फ्रेंड कैंडिडेट आते हैं तो वही यहाँ पे फॉर्म को भी भर सकते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा कैंडिडेट नहीं भर सकते हैं। तो इसमें एज लिमिट रहता है, याद रखेंगे अच्छी तरह से। तो आपका जिस साल पास किए वो बताएंगे। उसके बाद यहाँ से परसेंटेज है, सीजीपीए जो भी है वो आप यहाँ से फिल करेंगे, सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से फ्रेंड आपको टोटल ऑब्टेन मार्क बताना है, यानी कि आपका लिखित में जितना भी फ्रेंड आपका आया है, जैसे बिहार बोर्ड के द्वारा आपका जो रिजल्ट आया है तो उसमें आपको 350 मिला है और टोटल बिहार बोर्ड का जो एग्जाम हुआ था वो फ्रेंड 500 का हुआ था, तो आपको यहाँ पे 500 टाइप कर देना है इस तरह से। इसे टाइप करेंगे आपका परसेंटेज यहाँ पे निकल के आ जाता है और सिंपली आपको यहाँ पे सबमिट एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है इतना सा डिटेल्स को फिल करने के बाद। तो इस डिटेल्स को फ्रेंड आप अच्छी तरह से फिल करेंगे, मैं यहाँ पे आपको डेमो के तौर पे बता रहा हूँ अभी। तो अच्छी तरह से स्कूल नेम, यूनिवर्सिटी बोर्ड का नाम, passing years, percentage, mark, total number और परसेंटेज यहाँ ऑटोमेटिक आ जाता है। उसके बाद सबमिट कर देंगे। सिंपली सबमिट एंड कंटिन्यू करते हैं तो आपके सामने फ्रेंड पेज प्रीव्यू खुल के आ जाता है। यहाँ से फ्रेंड आपको सारा डिटेल्स को मिलाना होता है, जितनी भी डिटेल्स आपने अभी तक फ्रेंड फिल किया है आपको अच्छे से सभी डिटेल्स को मिला लेना है एक एक करके। कहीं भी अगर आपका कुछ मिस्टेक है तो उसको सुधार करना होता है, इसलिए फ्रेंड अच्छे से डिटेल्स को आप मिलाएंगे। नीचे आएंगे स्क्रॉल करके, नीचे आएंगे फ्रेंड स्क्रॉल करके सारा डिटेल्स फ्रेंड आपका सही, तो सिंपली आप यहाँ पे डिक्लेरेशन दे देंगे। डिक्लेरेशन देने के बाद फ्रेंड अगर आपका कुछ मिस्टेक है तो एडिट बैक टू एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सुधार कर सकते हैं, नहीं तो सिंपली डिक्लेरेशन जैसे आपने वहां पे दिया उसके बाद यहाँ पे आपको प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। पेमेंट करने के लिए सिंपली आप इस पे क्लिक करेंगे, कंफर्मेशन पूछेगा, जो भी आपका फीस लग रहा है वो देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको यस कर देना है। सिंपली आप जैसे फ्रेंड यस करते हैं तो आपको यहाँ पे पेमेंट पे फ्रेंड लेके चले जाता है। यहाँ से फ्रेंड आपको जो कि अपना पेमेंट करना होता है, तो आपको फ्रेंड पेमेंट को ध्यान से करना है। कुछ इस तरह से फ्रेंड आपको यहाँ पे पेमेंट मोड देखने के लिए मिल जाता है, credit card, debit card, net banking, wallet, आपको सभी ऑप्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। जो भी फ्रेंड आपको बेटर लगता है यहाँ से फ्रेंड उसके थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं, देख सकते हैं। या फिर अगर आपके पास नेट बैंकिंग आईडी पासवर्ड है तो नेट बैंकिंग आईडी पासवर्ड को आप यहाँ पे यूज करके फ्रेंड पेमेंट करेंगे। सिंपली जिसके भी थ्रू आपको पेमेंट करना है पेमेंट करेंगे। पेमेंट करने के बाद फ्रेंड आपको 10 सेकंड वेट करना है, आपको वापस से रिडायरेक्ट कर देगा होम पेज पे, वहां से आपको रिसीविंग मिल जाएगा, डाउनलोड फ्रेंड आप कर सकते हैं। अगर आपको फ्रेंड कुछ दिक्कत आता है तो आप सिंपली यहाँ पे वापस इस ऑफिशियली वेबसाइट पे आकर के यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ से फ्रेंड अपना जो भी ईमेल आईडी था, पासवर्ड बनाया था आपने, उसको यहाँ पे टाइप करेंगे, कैप्चा टाइप करके लॉगिन करेंगे, आपको वहाँ पे रिसीविंग देखने के लिए मिल जाएगा, डाउनलोड करके फ्रेंड रख सकते हैं। ये फ्रेंड इसका कंप्लीट प्रोसेस था फ्रेंड। जितने भी कैंडिडेट फ्रेंड आईटीआई का फॉर्म भरना चाहते हैं आप लोग इस तरह से आईटीआई फ्रेंड भर सकते हैं इजीली तरीके से, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को आप भरेंगे अच्छी तरह से। तो आपको फ्रेंड पेमेंट करते समय एक चीज का ध्यान रखना है कि आपको किसी भी तरह का बैक या रिफ्रेश का बटन नहीं दबाना है, जिससे आपको पेमेंट फंसे नहीं और आप इजीली पेमेंट कर पाएंगे फ्रेंड। तो वीडियो आपको फ्रेंड कैसा लगा कमेंट करके बताएं। चैनल भी फ्रेंड नए तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने friend thank you so much.